वेलकम टो और चनल फ्रेंड्स आज हम देखेंगे पृत्यू के बाग वस्रियत कितने समय के लिए वैद होती है यह अप्टर डेट विल इतने समय के लिए वैलिड होती है फ्रेंड्स वीडियो अन तक देखें लाइक कमेंट शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना न भूलिए तो चले जानेंगे विल के बारे में अब वस्यत करता की चल और अचल दोनों समपत्यों के बारे में यहने मुहेबल और इमुहेबल प्रापर्टी के बारे में उसकी महिशा की कानूनी घोष्णा है वस्यत का प्रावर्तन हमेशा वस्यत करता की मुरुट्यों के बाद होता है और यदि वस्यत करता की संपत्यी उसकी मुरुट्यों से पहले भिखर जाती है तो उसका दस्तावेज को वसियत के रूप में नहीं माणा जाता है क्या मुर्थ्यू के बाद की वैत्ता को अधालत के समक्ष चुनोती दी जा सकती है लेकिन एक निचित समय आउधी में एक लिमिट में इसलिए मृत्यू के बाद की वहित्ता काफी महत्व गुर्णा है अब मृत्यू के बाद वसियत की वहित्ता होगी या नहीं ये हम जानेंगे आगे वसियत करता की मृत्यू के बाद एक वसियत लागू की जानी है अब वसियत का मूल उद्देश वसियत करता की वसियत को उसके प्रॉपर्टी और अन्या कोई संपत्यों के संबन में लागू करना है एक वसियत करता की मृत्यू के बार वसियत की वैत्ता को चुनोदी दी जा सकती है सामान ने भाषा में कहे तो वसियत वैद है चाहे वो पंजिक्रूत हो या रजिस्टर्ड हो या अपंजिक्रूत हो अब वसियत के प्रभाल होने की कोई समय सिमा नहीं है याने कोई लिमिटेशन नहीं है वसियत करता की मृत्यू से 12 वर्ष तक वसियत को चुनोती दी जा सकती याने 12 यर्ष तक चैलेंज की जा सकती है अब जमनादास बनाम नवीन ठक्राल और अन्य मामले में सुप्रिम कोर्ट के अनुसार अगर कुछ कारण है कि कुछ पार्टियों को लंबे समयता वसियत का ग्यान नहीं हो सकता है तो सीविल जैज दौरा नैचरल जैस्टिस के रूप में 12 साल की सीमा को माप किया जा सकता है अन्य था प्रभावित हो सकता है अब वसियत कितने साल के लिए वैद होती है चलिए जानेंगे वसियत करता की मृत्य के बाद एक वसियत वैद होती है और इसके प्रवर्तन पर कोई रोख नहीं होती है लेकिन वसियत को चुनोती देने की समय होदी याने लिमिंटेशन सिर्फ 12 साल है और अगर कोई व्यत्ती 12 साल बाद इसे चुनोती देना चाहता है तो उसे देरी का कारण बताना होगा याने क्यों डिले हुआ है उनको वो डिले का कारण विजनेबल रिजन देना होगा एक बार वसियत की सामगरी को पूरा करने के बाद वसियत को निश्पादित माना जाता है भारतिय कानुन में वसियत के लिए समय सिमाक याने लिमिटेशन की आउदी के समन में कोई विशिष्टा कानुन नहीं है एक बार 12 साल के आउदी बीच जाने के बाद वसियत को स्ता किसी भी समय लागू किया जा सकता है। इसकी कोई सीमा नहीं है। अब वसियत करता की वृत्य के बाद वसियत कैसे काम करती है। चलिए जानेंगे। वसियत करता की वृत्य के बाद एक वसियत लागू की जाती है। और वसियत को लागू करने के लिए। लाभार्ति को वसियत के निश्पादन के लिए एक प्रोबेट और आदेश प्राप्त करने की आवशक्ता होती है। कि आपको अदालत में यह साबिट करना होगा कि वसियत बनाने वाले व utilize ने इसे पूर्य सहमति से बनाया है और किसी तरह के दबाव में नहीं था। कानुन की अधालत अने वस्यत अभ अंजीकुत वस्यत के मामले में और जब समपत्थी किसी व्यक्ति को हस्तांतरित की जनियान अने ट्रांसपर की जाड़ी है तो अधालत से यहन प्रोबेट आवश्यक है अब वस्यत के प्रवर्दन में किसी भी प्रकार की दोकादड़ी या अन्न गलत फैमेर से बचाओ के लिए प्रोबेट आवश्यक है प्रोबेट प्राप्ट करने के लिए किसी व्यक्ति को वस्यत की प्रमाणिक्ता साबित करने की आवश्यक्त होती है और इसे बीना किसे अनुचित प्रभाव के बनाया जाता है इसके अलावा भारतिय उत्तरादिकार अधिनियम 1925 के तफ़त पंजी कुरूत वसियत के मामले में प्रोबेट की कोई आवशक्ता नहीं है क्योंकि वसियत पले से ही और यह ज्यात और सिद्धा है पियव व्यक्ति के अंतिम वसियत है और इसमें किसी भी प्रकार की दोका दड़ी का कोई प्रकार नहीं है अब वसियत क्या वसियत खत्म हो जाती है चलिए जानेंगे एक वसियत के माल तभी समाप्त हो सकती है जब कोई नई वसियत बनती है निव वसियत बनती है निव विल बनता है या वसियत करता इसे वापस ले लेता है यदि कोई वसियत अनुचित प्रवाव के तहर बनाई गई है या दोका दड़ी के तहर बनाई है तो वसियत भी समाप्त हो सकती है ऐसे मामलों में एक वसियत शुन्य है और इसे समाप्त हो ग है वह legally valid होती है इसलिए हम कह सकते हैं कि जब तक इसे निश्पादक द्वारा सोयन या वसियत की विश्यवस्तु द्वारा निरस्त नहीं किया जाता लाभारती के पास जाने से पहले अपना अस्तित्व खो दिया जाता है या कानून की अधालत इसे अवेद शुण्य और ये थी वसियत के बारे में जानकरी थैंक यू कि अबना को हुआ को हुआ हुआ है जानकरी सका बारे में जानकरी कर दो कर दो कर दो दो